हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक एंटी इन्फ्लामेटरी आई ड्रॉप का रिव्यू करने जा रहा हूँ। आंखों से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया जाता है। ब्रांड नेम की अगर मैं बात करूँ तो Nepavac eye drop brand name से मार्केट में उपलब्ध होता है। ऑस्ट्रक प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कंपोजिशन के रूप में इसमें Nepafenac 0.1 परसेंट बाई वेट की मात्रा में उपलब्ध होता है। कीमत की अगर बात करें तो 5 एमएल का एक बॉटल मार्केट में वन हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीज़ का उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। फ्रेंड्स, अगर आपने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर ज़रूर बताएं। आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो friends, Nepa blue eye drop जिसे लुपिन लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, नेपा लेक्ट आई ड्रॉप जिसे सन फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, नेपा फ्लाम आई ड्रॉप जिसे अजंता फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, नेपीस स्टेराइल आई ड्रॉप जिसे टार्स फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है और नेवानेक ऑप्थेल्मिक सस्पेंशन जिसे एल्कॉन लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन या साल्ट के साथ उपलब्ध ये कुछ ऐसे डिफरेंट ब्रांड्स होते हैं जो आप इस प्रोडक्ट के न मिलने की स्थिति पर भी परचेस कर सकते हैं। आपको इफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का जो मॉलिक्यूल होता है वह सेम होता है। आइए फ्रेंड्स, अब कुछ मेडिसिन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कुछ प्रमुख उपयोग के बारे में। तो जैसा मैंने पहले आपको बताया है कि यह एक एंटी इन्फ्लामेटरी आई ड्रॉप है और पोस्ट ऑपरेटिव यानी ऑपरेशन के बाद आंखों में होने वाले दर्द के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने की एडवाइस तब भी की जाती है जब आपके आंखों के अंदर में सूजन होती है। आंखों के सर्जरी के होने के बाद के लक्षणों और सूजन के रोकने में इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो चूंकि यह मेडिसिन एक लोकल लेवल पर इस्तेमाल की जाती है, अतः एप्लीकेशन साइट रिएक्शन यानी लगाने वाली जगह पर यानी आपकी आंख में हल्का सा इरिटेशन या जलन जैसी स्थिति आपको देखने को मिल सकती है। इसके अतिरिक्त इसके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने में नहीं पाए गए हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स यह मेडिसिन काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, यह एक non steroidal anti inflammatory drugs के ग्रुप से बिलोंग करती है जो कि आंखों में दर्द और inflamation यानी आंख का लाल होना या सूजन इत्यादि का होना आदि पैदा करने वाले जो भी केमिकल मैसेंजर्स होते हैं उनके रिलीज़ को ब्लॉक करता है, जिसके कारण आपको अपने लक्षणों में राहत महसूस होती है। अब फ्रेंड्स, मेडिसिन से जुड़ी कुछ खास खास बातों के बारे में मैं आपसे बात करता हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपकी आंखों का किसी प्रकार का ऑपरेशन हुआ है या अगर आपकी आंखों में किसी प्रकार का inflamation हो रहा है, दर्द हो रहा है, तो उस कंडीशन पर आपका डॉक्टर आपको इस मेडिसिन को अप्लाई करने के लिए सलाह देता है। मेडिसिन का प्रॉपरली रिजल्ट पाने के लिए आपको मेडिसिन को लगातार चार से छः सप्ताह तक कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए।
आपने जब आँख में मेडिसिन को डाला है तो आपको पाँच से दस मिनट तक का इंतज़ार करना चाहिए। जब आप आँख में इस मेडिसिन को डालते हैं तो एक से दो मिनट के लिए स्टिंगिंग सेंसेशन हो सकता है। अगर लंबे समय तक ऐसी स्थिति लगातार बनी रहती है तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में उचित परामर्श करना चाहिए। अगर आप किसी प्रकार के ब्लड थिनर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में बात अवश्य करना चाहिए। एक बात और विशेष रूप से मैं बता देना चाहता हूँ फ्रेंड्स, जब आप इस आँख का जो ड्रॉप है इसकी बॉटल को ओपन करते हैं तो चार सप्ताह से लेकर छः सप्ताह के अंदर आपको इस मेडिसिन को पूरी तरह से इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अगर मेडिसिन इस्तेमाल नहीं होती तो उसे डिस्कार्ड कर देना चाहिए, क्योंकि यह फिर इन्फेक्शन से लोडेड हो जाती है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इसकी कुछ सेफ्टी फीचर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, मेडिसिन को इस्तेमाल करने के दौरान आपको अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए। गर्भावस्था और स्तनपान से पीरियड से अगर आप गुजर रहे हैं तो हालांकि यह मेडिसिन सुरक्षित है, फिर भी आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। किडनी और लीवर रोग से जुड़ी किसी समस्या पर यह आई ड्रॉप किस प्रकार का प्रभाव डालता है इसकी पर्याप्त जानकारी उपलब्ध नहीं है। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने के दौरान आपको ड्राइविंग कार्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस ड्रॉप को यूज करने के बाद आपको नज़र में धुंधलापन की समस्या हो सकती है। ऐसे में गाड़ी तब तक आपको नहीं चलाना चाहिए जब तक सब कुछ साफ तरीके से आपको दिखाई नहीं देने लगता है। तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह के मेडिसिन के रिव्यू हमारे चैनल पर लगातार आते रहते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।